तीन गो बच्चा एके साथ भेलै?
हाँ दो लड़की एक लड़का।
अच्छा नॉर्मल डिलीवरी भेलै रहे कि ऑपरेशन आर भेलै?
नहीं नॉर्मल।
नॉर्मले भए गेलै। सोचे थे कभी कि तीन गो है पहले से तीन गो और हो जाएगा?
नहीं सर हमको भी पता नहीं था लेकिन भगवान तो दे दिया तीन ठो बच्चे। लोग को दूध नहीं पूर रहा था इसी लेकर हम दुखी थे।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो तीन ठो बच्चा पालने के लिए गरीब आदमी है तो हम तो उतना दुखी तो होबे करेंगे पैसा कौड़ी नहीं है हम लोग को पास में उतना तो इलाज उलाज करने के लिए फिर हमको पैसा नहीं है तो इसी लेकर जो हम दुखी भी थे।
अच्छा।
और ये पाँच सौ रुपया प्रत्येक महीना मैं उसके दूध के लिए, तेल के लिए। इसके बाद जब बच्ची वो बड़ी होगी, पढ़ाई लिखाई में भी मैं मदद करूंगा।
जी।
जब शादी करने योग होगी तो हम सरपंच रहें या न रहें, जहां तक बन पड़ेगा वहां तक उसकी मैं मदद करूंगा शादी में।
जी। जी। आज हम एक ऐसे परिवार के बीच मौजूद है जो एक ही माँ के गर्भ से तीन तीन बच्चे एक साथ पैदा हुए हैं, वो भी नॉर्मल डिलीवरी हुआ है बिना कोई ऑपरेशन के। बहुत ही शानदार तीनों बच्चा जन्म लिए हैं। हम उसी परिवार के बीच आए हैं, यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे और यहाँ के लोगों से भी बात करेंगे। इससे पहले तीन बच्चे इसको पहले से है और बहुत गरीब परिवार से ये लोग बिलोंग करते हैं। आप देख सकते हैं इनके घर का स्थिति। आइए हम बात करते हैं। तीन गो बच्चा एके साथ भेलै?
हाँ दो लड़की एक लड़का।
अच्छा नॉर्मल डिलीवरी भेलै रहे कि ऑपरेशन आर भेलै?
नहीं नॉर्मल।
नॉर्मले भए गेलै। अच्छा डिलीवरी है से पहले अहाँ आरके जानै रहियै कि पेट में तीन तीन गो बच्चा छै, अहाँ आरके पता रहै?
नहीं हमरा नहीं रहै पता।
अल्ट्रासाउंड वाला भी कोई नहीं बतेलकै रहै?
हम ई बात नहि कहब, हम नहि गेलियै अल्ट्रासाउंडमे।
हाँ।
सही बात हम झूठ नहि बोलै छी, हमे अल्ट्रासाउंडमे नहि गेल छी।
अच्छा डिलीवरी जे भेलै रहै घर पर भेलै कि हॉस्पिटल में भेलै?
हॉस्पिटल
पता चललै कि रस्तो में जाइत जाइत भए गेलै रहै एगो।
रास्ते में जेते जेते
रास्तामे भेलै ने, करौती गेलियै ने, एगो
हाँ।
जाके प्राइवेट
लड़का जनमि गेलै तऽ ओकरा लए कऽ जैते जैते आधा रास्तामे ओ दोनो लड़की साथे एक बैग फेंक देलकै।
हाँ। अच्छा दूगो बच्चा एक साथ भेलै, एगो पहिले भेलै।
हाँ एगो भेलै ने एक मिनटके बाद, एक दू मिनटके बाद ओहो साथी चलि एलै, दोनो एक बैग सब चीजके साथ आबि गेलै।
हम्म। यानी कि पहले से तीन गो बच्चा रहे, एक के साथ फिर तीन गो भए गेलै।
हाँ छओ गो भेलै।
छओ गो ने भेल टोटल?
टोटल भेलै छओ गो, तऽ छओ गो छै नहिए।
एगो बच्चा खत्म भए गेलै?
नहि।
दूध बगैर
केना भए गेलै खत्म?
दूध कमी भेलै ओकरा माँके भेलै। हमे एक जगह खेत गेलियै, खेतसँ एलियै ताता ताता इतनेमे किसान आदमी गरीब छियै, किछु ने खटबै तबे ने दिन काटबै।
हम्म।
एकरे खातिर गेलियै रहै जलावन आनै लिए, ओहो नहि आनै पारलियै। एलियै ताता ताता मम्मी ये बच्चा नहि छनि, आब की भए गेलै, तऽ कानि बाजि कऽ रहि इतने के तरपट।
हम्म।
बच्चा ठीक रहै।
ठीक रहे बच्चा?
हूँ बच्चा ठीक तुरंत एकदम दूधे दबाइए से हम
दूध के अभाव में परेशानी भए गेलै, दवाई सुइया के अभाव में भए गेलै।
दवा दवा सुइया का अभाव।
ठट्ठा घेर लेलकै ओकरा सुबरे से ओ करे हँ हँ तऽ हम कहलियै ई दवाइ तऽ आनलकै अठारह सएके नुनू, लेकिन ई दवाइमे नहि ठीक होइ छै तऽ कोन डॉक्टर कन जेबै?
नहीं।
तऽ एके गो बच्चा लए कऽ नहिए ने जेबै, जेबै तीनो लए कऽ ने।
और पैसों नहीं।
हम्म।
आ हमरा पासमे एक नया पैसा नहि रहै, तऽ पैसा हेतै तब ने जेबै डॉक्टर कन।
हम्म।
हमे डॉक्टर कन नहि जा सकलियै, कहलियै साँझके करै छियै केनाहु व्यवस्था तऽ हेतै जेबै, ता दुपहरेमे बच्चा चलि गेलै।
और तीन गो बच्चा में से एगो खत्म भए गेल। खत्म जे भेलै ओ बेटा रहियै कि बेटी रहियै?
बेटी।
बेटी रहियै। आब एगो बेटा एगो बेटी बचि गेलै।
हमरो बचलै।
चलिए, यही वो पिताजी है जो एक साथ जो है इनकी पत्नी तीन बच्चे को जन्म देती है। क्या नाम है आपका?
भोला पंडित।
एक साथ कितने बच्चे आपका जो हो गया?
एक साथ तीन बच्चे हुआ, ती, तीन बच्चे पहले से था, तो दो दिन का बाद ही बच्चा एक समाप्त हम लोग को हो गया बच्चा। तो इतना हमको रौनक आ गया, मन हमारा दुखी हो गया पूरी तरह से।
हो गया। हाँ। हाँ।
जो बच्चे जो है हमर हम लोग को एक ठो चला गया, पूरा हम लोग कानने बाजने सब लगे हैं।
अच्छा, कोई बात नहीं है, रोना नहीं है। अभी भी आपके पांच पांच बच्चे हैं। बाकी ये दुखद घटना है, नहीं होना चाहिए। अच्छा, अभी जो है ये आपकी के है ना, ये बच्चा बेटा है कि बेटी है?
बेटी है।
ये?
ये बेटा है।
तो क्या गो बेटा क्या गो बेटी अब हुआ?
दो दो बेटा है, तीन तीन बेटी है।
तीन बेटी है। क्या काम करते हैं आप?
यही ईटा पत्थर उठाते बैठाते हैं, किसी खेत में चले जाते हैं कोदाल पारने के लिए।
हाँ।
बस।
गरीब है।
गरीब है, पूरा घर द्वार हम लोग को देख लीजिए कैसा है। नहीं
अभी सोचे थे कभी कि तीन गो है पहले से, तीन गो और हो जाएगा?
नहीं सर, हमको भी पता नहीं था, लेकिन भगवान तो दे दिया तीन ठो बच्चे।
अच्छा, तीन ठो बच्चा जो एक साथ हुआ तो उसमें आप दुखी हुए कि एकदम खुश थे?
एक तरह से दुखी, एक तरह से दुखी भी थे और एक तरह से सुखी भी थे।
हम्म। अच्छा।
तो इसी लेकर जो है हम लोग को दूध नहीं पूर रहा था, इसी लेकर हम दुखी थे।
अच्छा अच्छा।
तो तीन ठो बच्चा पालने के लिए गरीब आदमी है तो हम तो उतना दुखी तो होबे करेंगे। पैसा कौड़ी नहीं है हम लोग को पास में उतना, तो इलाज उलाज करने के लिए फिर हमको पैसा नहीं है, तो इसी लेकर जो हम दुखी भी थे।
अच्छा।
तो दुखी जो इसी लेकर हुआ, एक तरह से बुझिए हम मान लीजिए खुशी भी थे। तीन ठो हुआ तो बोला चलो, एक ठो मांग रहा था, या आदमी भी मांग रहा था हॉस्पिटल में जो बच्चे एक ठो हमको दे दीजिए।
हाँ।
जो हम बोला कि नहीं देंगे हम बच्चे, हमारा बकरी जो है बकरी चरा करके रहेगा, हमको बच्चे जो हम बच्चे को नहीं बेचेंगे।
हाँ।
हाँ, हॉस्पिटल में पैरवी पर पैरवी कर रहा था हम लोग को, जो जो दे दीजिए। अब लेकिन हम बोला नहीं, हम नहीं देंगे बच्चे को।
नॉर्मल डिलीवरी हुआ था, ऑपरेशन हुआ था?
नॉर्मल हुआ, जाते वक्त करोती में हो गई, गाड़ी पे स्कॉर्पियो में हो गया था सर।
गाड़ी पे हो गया। हाँ।
गाड़ी में हो गया। अभी भी भाड़ा भी नहीं दिए गाड़ी वाले को भी, पैसा के कारण से रुका पड़ा है।
हाँ।
भाड़ा उड़ा कुछ नहीं दिए हैं अभी तक उसका।
अच्छा।
वो अपना हेल्प कर दिए हैं वो आदमी।
चलिए देखिए, ये गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं और तीन बच्चे तो पहले से ही थे और तीन बच्चे एक साथ जो है जन्म लेते हैं। ये इस पंचायत के माननीय सरपंच साहब भी हमारे साथ हैं। जब इनको पता चला तो ये भी जो है उस बच्चे को देखने के लिए आए हुए हैं। हम उनसे बात करेंगे। सर, स्वागत है आपका TV TIMES NEWS में।
मैं आप सबसे पहले खोखसी पंचायत की ओर से आप सबों का धन्यवाद देता हूं।
जी।
और ये जहां आप पहुंचे हैं और बहुत बड़ी ये गरीबी का आलम जिसको कहते हैं, गरीबी का जिसका सीमा नहीं होता है, वह सीमा को पार किए हुए हैं इनकी गरीबी।
हम्म, अब हम्म।
गरीबी का आलम, गरीबी का बदहाली आपके समक्ष है, जो कि खाई के तरह इसका घर बना हुआ।
हम्म। जी।
और मैं 2006 से आजीवन सरपंच हूँ।
अच्छा अच्छा।
मैं बहुत दिनों से इनकी गरीबी का को अंदर तक झाँक करके देखा, लेकिन हम लोगों की तो उतना साहस नहीं है, औकात नहीं है कि मैं इनकी मदद करूँ।
जी। जी।
लेकिन जब ये वायरल हुआ, तीन बच्चे एक साथ जन्म लिया, उसमें रास्ते के क्रम में, रास्ते में तो वह वायरल होने के बाद मैं आज पहुंचा।
जी। जी। जी।
एक पंचायत था, पंचायत किया, पंचायत के बाद मैं वापस लौटा और मैं आप लोगों से यह घोषणा करता हूं कि एक बच्ची जो लक्ष्मी रूप में वह पैदा ली है, एक तो समाप्त हो गया, वह जैसा कि हमको यहाँ आसपास के लोगों से मालूम हुआ, वह बच्चे दूध के अभाव में वह समाप्त हुआ है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
ये तो बेचारे सीधा सरपट है, इनको पता नहीं है।
अच्छा। जी हाँ।
इसके पड़ोसी बोले कि बच्चे को दूध के अभाव में वह बच्चा मर गया है।
जी।
जैसे हमको पड़ोसी के द्वारा, ग्रामीणों के द्वारा जानकारी मिली तो मैं यहाँ आया और अभी आपके सामने में आज से मैं पाँच सौ रुपया प्रत्येक महीना एक बच्ची जो लक्ष्मी रूपी है उसका मैं लक्ष्मी नाम रखा हूँ और उसको मैं पाँच सौ रुपया प्रत्येक महीना जब तक वह बच्चा वह अन्न नहीं खाएगी तब तक मैं देता रहूंगा और मैं आऊंगा इसको, इसके हाथ के, विपिन के हाथ के, भोला पंडित के हाथ में तो ले लीजिए।
हम्म। जी। लीजिए पकड़िए। हाँ।
हाँ, और ये पाँच सौ रुपया प्रत्येक महीना मैं उसके दूध के लिए, तेल के लिए। इसके बाद जब बच्ची वो बड़ी होगी, पढ़ाई लिखाई में भी मैं मदद करूंगा।
जी।
जब शादी करने योग होगी तो हम सरपंच रहें या न रहें, जहां तक बन पड़ेगा वहां तक उसकी मैं मदद करूंगा शादी में।
जी। जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर, हमारे TV TIMES NEWS के परिवार के ओर से भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप ऐसे ऐसे लोगों का मदद करते हैं।
देखिए, धन मतलब मैं व्यक्तिगत जाति के नाम पर नहीं, सेवा के नाम पर। मैं गरीब परिवार और खेतिहर किसान का बेटा हूं और खोखसी पंचायत के लोगों ने इतना लाड़ प्यार मुझे दिया कि मैं सिर्फ नॉमिनेशन देता हूं, हर घर में छाप मेरा पहुंचता है, अपार बहुमत से हमारी जीत होती है।
जी। वाह।
और एक एक पंचायत के मैं एक एक बच्चा को मैं जानता हूं और हर माँ से पूछिए, हर माँ का मैं आंसू पोंछता हूं।
जी। जी हाँ।
और कोई महिला कह न दे कि हमें पुतोह बेटा हमें प्रताड़ित करता, जैसे रविंद्र यादव के कान में पहुंचता है, खुद दरवाजे दरवाजे जाकर के हर गरीब के दहलीज तक जाकर के मैं उचित और समुचित न्याय देने का काम करता हूं।
जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे TV TIMES NEWS परिवार की ओर से भी इस सरपंच साहब को, रविंद्र यादव जी को, कि ऐसे ऐसे परिवार का जो है मदद करने के लिए आप आगे आए हैं। ये अभी पाँच सौ रुपया महीना इनको देंगे जब तक बच्चे का दूध और तेल का व्यवस्था हो पाए। उसके बाद जब बच्ची बड़ी हो जाएगी तो पढ़ने लिखने भी इन्होंने, इन्होंने बोला है कि पढ़े, पढ़ाएंगे भी, लिखाएंगे भी और शादी विवाह में भी उनको हम लोग जरूर मदद करेंगे।
बाकी ये बहुत बड़ी बात है एक सरपंच साहब के लिए। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि सरपंच साहब के लिए आप लोग कमेंट भी करिएगा कि ऐसे ऐसे सरपंच साहब से क्या कहना चाहेंगे जो एक गरीब परिवार की मदद के लिए आए हैं। इससे पहले इनको पता नहीं था कि इस परिवार में तीन तीन बच्चे पैदा हुए। अगर पहले से पता होता तो काश आज वो बच्चा इस दुनिया को छोड़ के नहीं जाती, क्योंकि वो दूध के अभाव में इस बच्ची, वो बच्ची जो है दुनिया को छोड़ के चली गई है। इसका स्थिति आप देख सकते हैं। सरपंच साहब, ये सही बात है ना, दूध के अभाव में हो गई है?
जी सर, जी सर, मैं ज़मीन ज़मीन स्तर का सरपंच हूँ। एक एक आदमी से पूछिए, हर व्यक्ति से पूछिए।
हम्म।
मैं कागज़ पर जो है छाप करके इलेक्शन नहीं जीतता हूँ।
जी।
यहाँ हर माँ और भाई का आशीर्वाद से मैं जीतता हूँ।
हम्म।
मैं यादव के नाम पर नहीं जीत, जीतता हूँ।
जी।
यादव डेढ़ सौ वोटर खोखसी पंचायत में है और सब जात का लोग धर्मनिरपेक्षता के रूप में हमें जिताते जिताने का काम करते हैं।
अच्छा। हम्म।
हम चुनाव नहीं लड़ना चाहते, फिर भी हम लोग हमको ज़बरदस्ती लड़ाते हैं और आम आवाम का सेवा करते हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म।
24 घंटा, 12 बजे रात हो, 12 बजे दिन हो, जब आवाज़ आया जनता की चिल्लाहट और कर्राहट, रविंद्र यादव खुद अकेले, नो बॉडीगार्ड नो असिस्टेंट, अकेले पहुँच जाते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे उधर आए तो इनका एक भाई है, ये मकान वाले, उनको बोल, बोले, तब वो जो है इनको खबर किए, तब उधर से आए, तब जो है तब तक में आप लोग भी आए, मुलाकात हो गई।
जी हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म,
सौभाग्य की बात है, ये, ये भाग्यशाली है।
जी हाँ।
और बदहाली, बदहाली आज तक इंदिरा आवास वगैरह तो नहीं मिला है, कहीं कुछ नहीं।
नहीं, कुछ नहीं मिला हमको सरकारी पैसा कुछ नहीं।
सरकारी नाम पर जो है लूट घसोट यहाँ ये पंचायत में भी होता है।
हम्म।
गरीब को न्याय नहीं मिलता है, गरीब को रा, सरकारी राहत और सहयोग नहीं मिलता है। ये देख रहे हैं झोपड़ी में रह रहे हैं, हैं?
हम्म हम्म, हम्म, सही बात, झोपड़ी में रह। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे सरपंच साहब के लिए? सर, आज सरपंच साहब आए हैं आपके दरवाजे पे और मदद भी किए हैं, क्या कहेंगे सरपंच साहब के लिए?
हम तो सरपंच साहब को तो यही कहेंगे सरपंच साहब को जो कुछ हमको जो है सरकारी पैसे भी दिलवाइए, सरकार से जैसे होगा मदद करिए सरपंच साहब को, तो हम जो ज़रूर कहेंगे, सब दिन कहेंगे और सब दिन रहेगा, हम हमको तरफ़ से सब सब दिन रहेगा सरपंच साहब।
हम्म। हम्म। चलिए देखिए, सरपंच साहब के कोई सरकारी योजना आता नहीं है।
हाँ।
सरपंच साहब जो अपने तरफ से किए हैं वो भी अपने तरफ से कर रहे हैं। पाँच सौ रुपया जो महीना आपको देने का ऐलान किए हैं वो अपने तरफ से देंगे। सरपंच साहब को कोई सरकारी लाभ देने का राशि उनके पास नहीं आता है। हम नम्र निवेदन करेंगे इस पंचायत के मुखिया जी से, जब इस तरह की स्थिति है, जब एक सरपंच साहब आके इनको मदद कर सकते हैं तो फिर आप मुखिया जी होके क्यों नहीं मदद कर सकते हैं? आप भले अपने घर से मदद ना करें, लेकिन सरकारी जो लाभ है वो इस गरीब परिवार को जरूर मिलना चाहिए। आप लोग ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। TV TIMES देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।